कहते हैं अंधेरे कमरे में एक दिये की रोशनी ही काफी होती है कल देश की राजधानी दिल्ली में जहाँ एक और हिंसा भड़क गई तो वहीं दूसरी और राजधानी भोपाल में एक अलग ही भाईचारे की तस्वीर देखने को मिली एक चाचा हनुमान जैन्ती में निकली सोभा यात्रा में उसमें जितने भी लोग शामिल थे उन्हें पानी पिला रहे थे चाचा क्या नाम है आपका वीडियो वाइरल हो रहा है बहुत तेजी से जिसमें आप शोभायात्रा में जो लोग थे उन सब को पानी पिला रहे थे क्या सोच रहे थे आप यह सोच रहे थे कि उपर वाला खुश हो जाए हम धर्म को लेकर क्या सोचते हैं आप जर्म तो यहां बना दिया इंसान तो सब इंसान है हम या आप अलग-अलग खुश है आप जहां पर पानी पिला रहे थे उस छेत्र को अती सवेदन शील माना गया बहुत सेंसिटिव माना गया बावजूद उसके एक दूसरी तस्वीर देखने को मिली कोशिश की हमने बहुत अच्छे से बताईए कि आखिरकार आप क्या सोच रहे थे किस तरीके से आपको यह लगा कि उन्हें पानी पिलाना चाहिए क्या कुछ था गर्मी का टाइम था पानी का कोई इंतिजाम नहीं था नगर निदम से न कहीं से हमारे दिल में आया कि पानी पिलाएं उन्हें के लोग करते हैं लो बहुत तेजी से आपका वीडियो वारेल हो रहा है हर कोई आपको देख रहा है और बहुत कुछ कह रहा है उनके लिए क्या कहें गे लिए ये काम नहीं किया आप देख सकते हैं मैं ओम से आउंगा ओम आप आप क्लोस करिए दिखाइए चाचा आखे नम है आपकी त्यू नम है आपके हालत खराब हो रहे हैं या कि हम यह चाते हैं कि सब मिल जूल कर रहे हैं आप देख सकते हैं पंजाब केषरी ने आपको एक अलग ही दृष्ट दिखाया पानी पिलाते वक्त किसी ने कुछ कहा भी आपसे आप शेख लोगों ने मना किया कि क्यों कर रहा हो तुम यह काम को तमारे साथ यसा वटारा और रहा है, तुम ऐसा भरताऊए कर मैं भी आप ने काम यह दिखाना चाहते हैं एक्वाफिश हाउस के नाम से उनकी एक दुकान है जहां पर मचलियों के दाने, मचलियां, खरगोश और कई ऐसे पक्षियां मिला करती हैं उनसे जुड़े हुए सारे दाने मिला करते हैं आशा है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी मोपाल से विवान दिवारी कैमरा परसन ओम प्रकाश गिरी के साथ हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद